तो अगर आपको लोन की ज़रूरत है तो अब आप अपने आधार कार्ड से अपने घर बैठे ही लोन ले सकते हैं। India post payment bank की ओर से एक बड़ी अपडेट आ चुकी है। यहाँ पर आपको जो है Personal Loan जो है इंस्टेंटली मिल जा रहा है। तो कैसे आपको लोन के लिए अप्लाई करना है, सारा का सारा कंप्लीट प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सो, अपने मोबाइल में या फिर अपने लैपटॉप में कोई भी एक ब्राउज़र को आपको ओपन करना है। ब्राउज़र में टाइप करना होगा आपको IPPB। तो IPPB आप टाइप करेंगे, यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस आ जाएंगे, आप यहाँ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं india post payment bank की एक लिंक आपके सामने आ चुकी है। तो आपको इस वेबसाइट की लिंक पर टैप कर देना है। जैसे ही यहाँ पर आप टैप करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपके सामने एक ऐड आएगा, आपको ऐड को कट कर देना है। सो ऐड को कट करने के बाद यहाँ पर आप पीछे देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक बैनर नज़र आएगा जहाँ पर लिखा है इंस्टेंट Personal Loan. तो यहाँ पर आपको अप्लाई now का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो लोन के लिए अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई now वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपके सामने इंस्ट्रक्शन आ जाएंगे, कुछ इंस्ट्रक्शन यहाँ पर आपको ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। सो, इसके बाद आपके सामने ऐसा पेज ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं need a loan, we make it easy, log in for take off. तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पर आपको अप्लाई हेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर वेरिफिकेशन करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला वाला जो ऑप्शन है वो यहाँ पर देखिए सेलेक्ट लोन कैटेगरी का, ठीक है। तो आपको यहाँ पर इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दो तरह के लोन यहाँ पर आपको मिलेंगे। पहला जो लोन है वो है Personal Loan और दूसरा है होम लोन। तो यहाँ पर हम Personal Loan लेने वाले हैं, यहाँ पर हम Personal Loan सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना एरिया का पिन कोड जो है यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर जो है एंटर करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इंटर मोबाइल नंबर। उसके बाद यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड दिया गया है तो कैप्चा कोड को यहाँ पर आपको फिल करना होगा। तो पहले मोबाइल नंबर फिल करेंगे, उसके बाद यहाँ पर कैप्चा कोड फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको एक खाली बॉक्स दिखाई देगा, यहाँ पर आपको कंसल्ट देना है और यहाँ पर गेट OTP वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP send किया गया होगा, तो OTP को यहाँ पर आपको फिल कर देना है। तो यहाँ पर आप OTP fill करेंगे। इसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा वेरीफाई का, तो आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो पहला जो ऑप्शन मिलेगा वो है फर्स्ट नेम का। तो यहाँ पर आपको इस कॉलम में जो है फर्स्ट नेम अपना टाइप करना होगा। तो जो भी आपका फर्स्ट नेम है यहाँ पर आप टाइप करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको सेकंड नंबर वाला ऑप्शन मिल जाता है लास्ट नेम का। तो अपने अपना लास्ट नेम वहाँ पर उस कॉलम में फिल करेंगे। यहाँ पर थर्ड जो ऑप्शन है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर फिल है, यहाँ पर आप इसे ऐसे ही रहने दें। यहाँ पर फोर्थ जो ऑप्शन है वो है मोबाइल नंबर का, जो कि ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिटेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर जो पांचवा जो ऑप्शन है वो देखिए यहाँ पर Pan card का है। तो यहाँ पर आपको अपना Pan card नंबर फिल करना होगा। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ फिल करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर आप फिल करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं जो आपकी एज है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कैलकुलेट होकर आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर आपको पिन कोड का ऑप्शन मिलेगा, जो कि यहाँ पर ऑलरेडी यहाँ पर डिटेक्ट होगा। और यहाँ पर आपको अपना ऑफिस का जो पिन कोड है वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। जहाँ पे भी आप काम करते हैं वहाँ का पिन कोड आप यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर सैलरी मंथली ये वाला ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप अपने हिसाब से अपना कितना कमाते हैं मंथली यहाँ पर आप फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पर आपको आई कंसर्ट देना है और यहाँ पर शो एलिजिबल लेंडर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो, इसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जो भी सेट होना होगा वो यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट सेट होगा। आपको नीचे सबमिट वाला ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन का एक पॉपअप हमारे सामने आ चुका है। अब यहाँ पर आप स्टेटस में अगर देखेंगे नीचे तो स्टेटस यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्सेप्टेड। तो हमारा जो लोन का जो हमने रिक्वेस्ट भेजा है वो यहाँ पर एक्सेप्टेड हो चुका है। यहाँ पर हमारा जो लोन का अमाउंट होगा वो तैंतीस हज़ार छः सौ साठ रुपये का जो लोन है वो हमें यहाँ पर आसानी से मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं तो तैंतीस हज़ार छः सौ साठ रुपये का लोन आपको यहाँ पर मिल जाएगा। लोन का जो अमाउंट है वो अलग-अलग स्टेट में अलग-अलग हो सकता है। तो यहाँ पर अगर आपको लोन चाहिए तो आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको प्रोसीड वाला ऑप्शन मिलेगा, आपको प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। नीचे यहाँ पर प्रोवाइड पर्सनल डिटेल्स वाला ऑप्शन है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है अपनी पर्सनल डिटेल्स जो है फिल करनी होगी, जैसे कि यहाँ पर आप मैरिड है या फिर सिंगल, यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने कंपनी का नेम टाइप करना है, जो भी आपकी कंपनी है जहाँ पर काम करते हैं उसका एड्रेस यहाँ पर टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर लैंडमार्क, यहाँ पर आपको एरिया का जो जिस भी एरिया में है वो सेलेक्ट कर लेना है और सिटी वगैरह तो आपने पहले से ही सेलेक्ट कर रखा था। यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको जो है अपना एड्रेस फिल करना होगा जहाँ पर आप रहते हैं। तो यहाँ पर आप अपना एड्रेस फिल करेंगे और अपना फ्लैट नंबर वगैरह यहाँ पर फिल करेंगे और एरिया का कोड वगैरह फिल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर सेव प्रोसीड डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेसन का एक पॉपअप हमारे सामने आ चुका है और हमारा जो लोन है वो यहाँ पर लोन अमाउंट हमारा पैंतालीस हज़ार कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं congratulation you are approved for limit forty five thousand. तो यहाँ पर आपको कंप्लीट केवाईसी वाले ऑप्शन पर जो है क्लिक करना होगा लोन को लेने के लिए। अब यहाँ पर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो है अपना एक सेल्फी जो है अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर आप अपनी एक सेल्फी क्लिक करके अपलोड करेंगे और आधार कार्ड का जो ई के वाई सी है वो यहाँ पर आपको कंप्लीट करना होगा। तो के वाई सी जो है आप ऑनलाइन ही कंप्लीट कर लीजिए। ऑनलाइन के वाई सी आप कंप्लीट कर लेंगे तो आपके पास कॉल आएगा और आपको बता दिया जाएगा कि कब आपको कितना लोन मिलेगा और लोन का जो इंटरेस्ट होता है कितना परसेंट आपको पे करना पड़ेगा। सो, सारी डिटेल्स यहाँ पर आपको मिल जाएगी। तो I hope video आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आपके मन में अभी भी कोई भी कन्फ्यूजन बाकी है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। सो, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।